गाइस अगर आप सब भी एसबीआई का कस्टमर हैं तो आप सबको ये वीडियो ज़रूर ही देखना चाहिए, क्योंकि एसबीआई की तरफ से एक नया अपडेट आया है। इस अपडेट से आप सबको बहुत ही बचत होगा। बचत इसके लिए होगा, अगर आप सब ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो ग्रामीण क्षेत्र में क्या होता है, हंड्रेड में से हम बोल सकते हैं कि अट्ठानवे परसेंट को समझ में नहीं आता है कि क्या होता है फ्रॉड और क्या होता है कैशबैक और क्या होता है लोन। अगर बता दूं कि अगर आप सब ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, अगर आप सबके पास थोड़ा मोरा नॉलेज होगा तो आप सबको ये समझते हैं कि अगर हम आज की डेट में अपना सीवीवी कोड, ओटीपी किसी के साथ शेयर करते हैं तो हम सबके साथ फ्रॉड हो जाता है। बट बता दूं कि बिना ओटीपी और बिना एमपिन का भी ट्रांजेक्शन आज की डेट में संभव है और आपके साथ भी विदाउट ओटीपी विदाउट एमपिन का भी ट्रांजेक्शन हो जाता है। अगर आपको सब बोलेंगे कि नीचे में अभी आप कॉमेंट भी करेंगे कि मैं आपका अपना कार्ड नंबर, सीवीवी कोड भी शेयर करता हूँ, आप मेरा पैसा निकाल के दिखाइए, तो ये बहुत ही नॉर्मल है। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूं, अगर आप सब वो वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक आ जाएगा, आप सब वो वीडियो देख लीजिए। पूरा जो भी आप सबके दिल में एक ये बैठा होगा कि नहीं विदाउट ओटीपी का ट्रांजेक्शन नहीं होता है, तो आप सबको उस प्रोसेस में पूरा का पूरा नॉलेज हो जाएगा। तो जरूर जाके विदाउट ओटीपी वाला ट्रांजेक्शन देख लीजिएगा। गाइस बता दूं कि एसबीआई की तरफ से एक नया अपडेट आया है। इस अपडेट के अनुसार अभी आप सबको एक ये सूचित कर रहा है कि अगर आज के डेट में अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करते हैं तभी आपके साथ भी फ्रॉड हो सकता है। तो चलो शुरू करते हैं। गाइस देखिए, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से क्यों फ्रॉड होगा। अगर आप सब आज के डेट में फोन पे, गूगल पे अगर आप सब यूज करते हैं तो आप सबको मालूम है कि सबसे फर्स्ट में आपका नाम और नीचे में आपका मोबाइल नंबर और नीचे में सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कि आपके अकाउंट में पंद्रह हजार रुपया क्रेडिट कर दिया गया है। आप नीचे वाला लिंक पे क्लिक करके आप अमाउंट को चेक कर सकते हैं। लेकिन जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपके अकाउंट से जितना, जैसे कि मान लीजिए पंद्रह हजार रुपया दिखा रहा है कि आपके अकाउंट में क्रेडिट होने वाला है, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपके अकाउंट से पंद्रह हजार रुपया डेबिट हो जाएगा। क्योंकि आप उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली रिडायरेक्ट करेगा आपके फोन पे में या तो गूगल पे में या तो पेटीएम में। मैं बता दूं कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन कौन कौन है। सबसे पहले अगर आप सब अमेजन वॉलेट या तो फोन पे वॉलेट या तो आप गूगल पे एप्लीकेशन यूज करते हैं तो ये जो एप्लीकेशन है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है। अगर आज के डेट में अगर आप पेटीएम वॉलेट को यूज करते हैं तो पेटीएम की तरफ से एक नया अपडेट आया है। इस अपडेट का अनुसार अगर आप मान लीजिए अपने पेटीएम वॉलेट में दो या तीन अकाउंट अगर आप लिंक करके रखे हैं, अगर कोई भी व्यक्ति अगर आपके मोबाइल को हैक भी कर लिया है, अगर आप उस मदद से अगर आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट कर रहा है तो नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि पेटीएम ने अपडेट दिया है, उस अपडेट के अनुसार अगर आपका कोई भी व्यक्ति अगर आपका मोबाइल को हैक करता है तो जो आपका स्क्रीन होता है पूरे का पूरे ब्लैक हो जाता है, उनको कुछ दिखाई ही नहीं देगा तो फ्रॉड कैसे करेगा। तो आपको पेटीएम अगर मैं सजेशन जरूर करने वाला हूं, अगर आपको हो सके थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अगर आप यूज करना चाहते हैं तो मैं सजेशन करने वाला हूं पेटीएम का। लेकिन पेटीएम थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वो आता है जिसका पेमेंट बैंक नहीं चलता है, लेकिन पेटीएम का पेमेंट बैंक चलता है तो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में नहीं आता है, उनका खुद का ही पेमेंट गेटवे लगा हुआ है तो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में नहीं आता है। तो लेकिन वो भी मैं बता दूं कि पेटीएम एप्लीकेशन में आप जितना अकाउंट ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूं, हर एक वीडियो का लिंक ऊपर आपको आता रहेगा, तो उस पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं कि किस तरीके से पेटीएम वॉलेट में एक से ज़्यादा अकाउंट ऐड किया जा सकता है। तो बता दूं कि मैं आपको यही बताना चाहता हूं, अगर आप भी एसबीआई के कस्टमर हैं तो कभी भी अगर आपके नाम से ऑफर आ गया है दस हज़ार का, पंद्रह हज़ार का, या कोई आपको इस तरह का मैसेज आया है कि आपके अकाउंट में पंद्रह हज़ार रुपया क्रेडिट कर दिया गया, आप इस लिंक पे क्लिक करके बैलेंस चेक कर लीजिए, तो कभी भी भूल से भी उस लिंक पे क्लिक मत कीजिएगा। अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी क्रेडिट का बैलेंस दिख रहा था ना, वो अकाउंट आपका खाली हो जाएगा। फिर आप कभी भी उस अकाउंट पर अगर आप बैलेंस डालेंगे भी तो ऑटोमेटिक वो बंदा आपके अकाउंट से पैसा कट कर लेगा, क्योंकि पूरा का पूरा परमिशन आप उस लिंक पे ही रहता है। अगर आप जैसे लिंक पे आप क्लिक कर देंगे, एक बार अगर आपका मोबाइल को परमिशन वो ले लिया तो उसके बाद अब जब तक चाहेगा तब तक आपके अकाउंट से वो पैसा डिडक्ट करता रहेगा। बाद में फिर से एक ऑप्शन आता है रीड यानी रिमूव करने का, जब तक आप उस वेबसाइट को ब्लॉक नहीं करते हैं तब तक वो बंदा आपके अकाउंट से पैसा काटता ही रह सकता है। लेकिन मैं आपको सजेशन करना है, अगर आपसे गाँव से बिलोंग करते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये नॉलेज सबको हो सके, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में होता क्या है, आज के डेट में पैसा कोई भी उनका बच्चा परदेश कमाता है, उसके बाद बोलते हैं अपने फैमिली को मैं आपके अकाउंट में पैसा डाल दिया हूं, आप उस बैलेंस को विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए उसी टाइम कोई फ्रॉड वाला भी उसी मोबाइल नंबर पे क्रेडिट का नोटिफिकेशन डाल देता है कि आप इस लिंक पे क्लिक करके अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं, और अनजान में ही उस लिंक पे क्लिक कर देता है और आप बैलेंस चेक करने की कोशिश करता है तो उनके अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो जाता है। तो एसबीआई का कहना यह है कि अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करते हैं तो उसका जिम्मेवार आप खुद हैं, क्योंकि अगर आपके अकाउंट से पैसा कट लिया है तो उसका जिम्मेवारी आपका ही लेना पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर कोई भी बैंक आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देने वाला है। क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी तब लेगा जब आप एसबीआई का एप्लीकेशन को यूज करेंगे। अगर आपको हैंडल करना है एसबीआई एप्लीकेशन को, यानी एसबीआई बैंक को ऑनलाइन, तो इसके लिए आपको दो एप्लीकेशन लॉन्च किया एसबीआई ने, एक किया है योनो एप्लीकेशन और दूसरा किया है योनो लाइट एप्लीकेशन। तो आपसे दोनों एप्लीकेशन को अगर आप यूज करेंगे तो उसमें भी पूरे तरीके से मेंशन ये किया दिया गया है, अगर आपको जरूरत नहीं है बैलेंस विड्रॉ करने का तो उधर आप अपना अकाउंट को ब्लॉक और अनब्लॉक कर सकते हैं, यानी टेम्पोररी ब्लॉक और अनब्लॉक कर सकते हैं। अगर हो सके तो अपने कार्ड को मैनेज भी कर सकते हैं, जैसे कि ऑनलाइन ट्रांजेक्शन को आप ऑफ कर सकते हैं, ऑफलाइन को भी आप ऑफ कर सकते हैं, साथ में एटीएम से मनी विड्रॉ करने का ट्रांजेक्शन लिमिट सेट कर सकते हैं। ये सब फैसिलिटी सिर्फ आपको योनो एप्लीकेशन में ही मिलेगा। अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करते हैं और एसबीआई अकाउंट को लिंक करते हैं तो ये फैसिलिटी कभी भी आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं देता है। सिर्फ और सिर्फ आप बता दूं कि वो आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए अथॉरिटी देता है, जैसे कि मनी ट्रांसफर करना हो तो आप यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं, या रिचार्ज करना हो तो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू, और जो भी बैंक आप लिंक किए रहेंगे उस बैंक से पैसा कटेगा और आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। लेकिन ये जो फैसिलिटी होता है अकाउंट को ब्लॉक करना, ब्लॉक करना, साथ में कार्ड का जो भी है मैनेज करना, ये सब फैसिलिटी सिर्फ और सिर्फ आपको योनो एप्लीकेशन में ही दिखाई देगा। तो इसके लिए आपको बता दूं कि जब भी आप एसबीआई अकाउंट को यूज करना चाहते हैं तो योनो एप्लीकेशन से ही कीजिए, आप सबके लिए बेस्ट रहेगा। कभी भी किसी तरह का फ्रॉड नहीं होगा और आप सब फ्रॉड से बचते रहेंगे। अगर मैं बता दूं कि जब आप खुद समझदार हो गए हैं तो आप अपने दूसरों की भी ये समझदारी दिखाइए, क्योंकि इस वीडियो को अगर आप जितना शेयर करेंगे तो दूसरों को भी नॉलेज होगा। जैसे कि अगर आपका दोस्त का, अपने भाई का, अपने रिश्तेदार का, अगर हो सके तो अपने इंस्टाग्राम, फेसबुक, Telegram, व्हाट्सअप कहीं भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सबको ये नॉलेज हो सके कि हम लोग फ्रॉड से किस तरीके से बच सकते हैं। अगर आप फ्रॉड के ऊपर और भी वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। ये तो अपडेट आया था एसबीआई की तरफ से, ताकि मैं आप सबको बताया कि एसबीआई क्या क्या अपडेट देता है आप सबको बचने के लिए। अगर आप सभी एसबीआई के अब ये अपडेट से बचना चाहते हैं और ये वीडियो देखने के बाद कुछ भी नॉलेज हुआ हो तो जरूर वीडियो को भी लाइक कीजिए, क्योंकि आपके ही लाइक से हमको एक मोटिवेट भी मिलता है, तभी जाके मैं आप सबके लिए एक नया नया अपडेट का वीडियो लाता रहता हूँ। तो जरूर चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक।